Hello friend, welcome to Dayaleducation. आज हम लोग three digit short tricks of multiplication करना सीखेंगे, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है ऑल competitiveexam और bank के लिए। IBPS, PO और MT की वैकेंसीज भी आ चुकी हैं, जिसमें आपको जितना ही शॉर्ट ट्रिक आएगा उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा। और shorttrickmultiplication हमेशा ही काम आते ही आते हैं। आप जितने ही स्पीड और एक्यूरेसी के साथ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे आपके लिए उतना ही बेनिफिट रहेगा। तो चलिए टाइम वेस्ट करने से पहले हम आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहेंगे, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए, जिससे आपको आगे की नोटिफिकेशन मिलती रही। तो चलिए यहाँ पे हमने यहाँ पे देखिए थ्री डिजिट का नंबर लिया three four two five two five three. देखिए यहाँ पे हमने नंबर लिया है। अब इसको देखिए हमने स्टेप भी बना रखा है, कैसे कैसे एरो बना रखे हैं जिससे आपको इजीली समझ में आ जाए। तो यहाँ पे देखिए पहला हम लोग क्या करेंगे, थ्री और टू का multiply करेंगे। थ्री और टू का जब आप multiply करेंगे तो आपका आंसर क्या आएगा, यहाँ पे सिक्स, क्या आएगा सिक्स। नेक्स्ट आपका है थ्री और फोर का मल्टी क्रॉस multiplication करेंगे, थ्री फोर का और टू फाइव का। थ्री फोर का करेंगे तो थ्री फोर जा कितना आपका आएगा ट्वेल्व। ओके, नेक्स्ट आपका करेंगे फाइव और टू का multiply तो आपका आएगा टेन। अब इन दोनों को ऐड कर लेंगे तो आपका आ जाएगा ट्वेंटी टू। ट्वेंटी टू का हम यहाँ पे टू लिख लेंगे, बचेगा हमारा टू कैरी। अब देखिए नेक्स्ट यहाँ स्टेप, सेकेंड स्टेप में हमने ये एरो बना रखा है। देखिए क्रॉस multiplication करेंगे, थ्री का थ्री में करेंगे, टू का टू में करेंगे और फोर और फाइव का multiply करेंगे। तो पहले हम थ्री थ्री का multiply करेंगे तो कितना आएगा आपका नाइन, ठीक है। फिर हम टू और टू का multiply करेंगे तो कितना आएगा फोर, और फोर फाइव, फाइव और फोर का multiply करेंगे तो कितना आएगा आपका ट्वेंटी। हाँ, फाइव फोर जा ट्वेंटी। और आपका यहाँ जो ट्वेंटी टू में टू कैरी बचा था उसे हम भी लिख के उसे लिख लेंगे, जिससे उसे भी ऐड करना, उससे कैरी को कभी मत भूलिएगा, नहीं तो सारा क्वेश्चन ही ख़राब हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे गलत हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए नाइन फोर टू को ऐड करेंगे, nine four thirteen, thirteen to fifteen की फाइव और वन कैरी, टू में वन करेंगे थर्टी फाइव, कितना आ गया आपका थर्टी फाइव और आपका थ्री यहाँ पे क्या बच जाएगा कैरी। तो यहाँ पे हम ये स्टेप सॉल्व करने पर हमें कितना मिला थर्टी फाइव। तो यहाँ पे हम फाइव लिख लिया और थ्री हमारा कैरी बचा। और यहाँ पे भी हम लिखते जाएं जिससे आपको फाइनल आंसर मिलता रहे।
तो नेक्स्ट हमारा स्टेप है, ये थर्ड स्टेप है। अब यहाँ पे देखिए क्रॉस multiply करेंगे थ्री और फाइव और फोर टू का फाइव थ्री जा फिफ्टीन, क्या होगा यहाँ पे हम लिख लेंगे फिफ्टीन, ओके फाइव थ्री जा फिफ्टीन और टू और फोर जा एट, कितना एट, इसको भी लिख लेंगे। और हमारा जो ये कैरी बचा था थ्री उसे भी ऐड कर लेंगे। तो five eight thirteen thirteen sixteen और यहाँ पे हमारा कितना मिल गया ट्वेंटी सिक्स। अब यहाँ पे भी हम ट्वेंटी सिक्स का सिक्स सिक्स लिख लेंगे और टू हमारा क्या हो जाएगा कैरी। और यहाँ पे भी लिखते जाइए जैसे आपको फाइनल आंसर मिलता रहे। अब नेक्स्ट यहाँ पे देखिए फोर स्टेप में हमारा क्या है, थ्री और टू का multiply करेंगे कितना आएगा सिक्स, कितना टू थ्री जा सिक्स, सिक्स लिख लिया और ट्वेंटी सिक्स में जो टू कैरी बचा था उसे भी लिख लेंगे तो कितना हो जाएगा एट, दो ऐड करेंगे तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे एट। ये स्टेप करने पे हमारा कितना आया एट। उसके बाद यहाँ पे भी हम यहाँ पे भी हम एट लिख लेते हैं, ठीक है। एट हमने लिख लिया तो हमारा क्या हुआ eight six five two six solve करने पे आंसर आ गया eighty six five two six. ये टोटल हमारा आंसर आ चुका फाइनली। अब देखिए आप एक बार फिर स्टेप समझ ली। यहाँ पे देखिए पहले हम थ्री और टू का multiply करेंगे, फिर उसके बाद फोर थ्री टू फाइव का क्रॉस multiplication करेंगे, फिर जो आएगा उसे ऐड करके और आप कैरी भी ऐड करते जाइएगा। और नेक्स्ट यहाँ पे भी वो देखिए क्रॉस multiplication करेंगे, फिर जो आएगा उसे कैरी आप ऐड करते जाएंगे। नेक्स्ट स्टेप में भी यहाँ पे देखिए इन सब का क्रॉस multiplication करेंगे और जो कैरी आएगा उसे आप ऐड करते जाएंगे। यहाँ पे भी क्रॉस multiplication करेंगे, जो कैरी आएगा उसे ऐड करते जाएंगे। I hope आपको समझ में आ गया। तो आपको वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you, thank you watching my.